हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि जो इस तरह का kilogram का प्रश्न होता है, इसे हल कैसे किया जाता है। एक भाई ने कमेंट किए थे, सौ ग्राम हल्दी का दाम तेरह रुपये है तो पाँच रुपये में कितना होगा। जब भी आप लोग दुकान से सामान को खरीदते हैं तो आपके सामने इस तरह का प्रश्न आ जाता है। हम लोग सीखेंगे इस वीडियो में बिल्कुल आसान तरीका से इस तरह के प्रश्नों को हल करने के लिए। सबसे पहले यहाँ पर देखिए दिया हुआ है सौ ग्राम का दाम तेरह रुपये, तो आपको यहाँ पर लिखना है सौ ग्राम बराबर तेरह रुपये। यहाँ पर देखिए आपसे पूछा जा रहा है कि पाँच रुपये में कितना होगा, तो सबसे पहले आपको एक रुपये में पता करना होगा कि कितना ग्राम सामान मिलेगा। तो एक रुपये का निकालने के लिए आपको लिखना है सबसे पहले एक रुपये। अब देखिए आपको यहाँ पर समझना है कि अगर आप एक रुपये का निकालते हैं तो यहाँ पर जो भी रुपए के रूप में होगा इसको लिखना है आपको बट्टा के नीचे, और यहाँ पर जो भी वजन के रूप में होगा इसको लिखेंगे इसके ऊपर। अब देखिए यहाँ पर है तेरह से भाग लगाना है सौ में, तो आपको यहाँ पर तेरह से भाग लगाना पड़ेगा सौ में। तेरह का पहाड़ा सात बार पढ़ें तो यह हो जाएगा इक्यानवे, यानी अब हम लोग सौ में से इक्यानवे को घटाएंगे तो यह बच जाएगा नौ। यहाँ पर हम लोग दशमलव बैठाएंगे और यहाँ पर एक जीरो। तेरह का पहाड़ा पढ़ना है और नब्बे से ज़्यादा नहीं जाना है। तेरह का पहाड़ा छः बार पढ़ें तो वह हो जाएगा अठहत्तर। अब आपको यहाँ पर घटाना है, यानी यहाँ से हासिल जाएगा यह हो जाएगा दस। दस में से आठ घटने पर यह बच जाएगा दो, और यहाँ पर यह संख्या आठ बचेगा। आठ में से सात घटने पर यह बच जाएगा एक। यहाँ पर देखिए आ गया बारह, तो देखिए तेरह से बारह में भाग नहीं लगेगा, यहाँ पर दशमलव बैठ गया है तो नीचे में आप जीरो को बैठा सकते हैं। अब आपको तेरह का पहाड़ा पढ़ना है और एक सौ बीस से ज़्यादा नहीं जाना है। तेरह का पहाड़ा नौ बार पढ़ें तो वह हो जाएगा एक सौ सत्रह। अब आपको एक सौ बीस में से एक सौ सत्रह को घटाना है, यह बच जाएगा तीन। दशमलव के हम लोग इधर दो अंक तक भाग लगाएंगे, यानी एक रुपये में कितना ग्राम सामान मिलेगा, सात पॉइंट छः नौ ग्राम। तो आपको लिखना है यहाँ पर एक रुपये बराबर सात पॉइंट छः नौ ग्राम, यानी इतना ग्राम सामान मिलेगा एक रुपये में। यहाँ पर देखिए पाँच रुपये में पूछा जा रहा था कि सामान कितना मिलेगा, तो आपको इसमें पाँच से गुना कर देना है, यानी यहाँ पर लिखेंगे हम लोग गुना में पाँच को, पाँच से गुना नौ में करें यह होगा पैंतालीस का पाँच हासिल चार। पाँच से गुना छः में करें यह होगा तीस और हासिल था चार तो यह हो जाएगा चौंतीस का चार हासिल तीन। पाँच से गुना करें सात में यह हो जाएगा पैंतीस और तीन था हासिल तो यह हो जाएगा अड़तीस। देखिए यहाँ पर ग्राम लगा हुआ था तो इसमें आपको ग्राम को लगा देना है। अब आपको देखिए यहाँ पर दशमलव को बैठाना है। दशमलव के इधर देखिए दो संख्या है, हम लोग इधर से दो अंक के बाद दशमलव को बैठा देंगे, यानी यहाँ पर दशमलव बैठ जाएगा। यानी पाँच रुपये में कितना सामान मिलेगा, वह मिलेगा अड़तीस पॉइंट फोर फाइव ग्राम। तो आप लोग इसे अच्छे तरह से समझ गए होंगे। तो चलिए हम लोग एक प्रश्न को और हल करते हैं। तो देख सकते हैं पर दूसरा प्रश्न है, सात सौ ग्राम का दाम एक सौ चालीस रुपये है तो आठ रुपये में कितना होगा। यानी देखिए यहाँ पर दिया हुआ है सात सौ ग्राम बराबर एक सौ चालीस रुपये। आपसे पूछा जा रहा है कि आठ रुपये में कितना सामान होगा। तो सबसे पहले आपको निकालना है कि एक रुपये में कितना सामान मिलेगा। तो एक रुपये का निकालने के लिए यहाँ पर जो भी रुपए के रूप में होगा इसको लिखेंगे हम लोग बट्टा के नीचे, और जो भी यहाँ पर वजन के रूप में होगा इसको लिखेंगे इसके ऊपर, यानी वह था सात सौ ग्राम। अब आपको सात सौ ग्राम में एक सौ चालीस से भाग लगाना है। यह एक जीरो से यह एक जीरो कट जाएगा। चौदह से भाग लगाएं सत्तर में तो यह लग जाएगा पाँच बार में, यानी एक रुपये में कितना सामान मिलेगा, वह मिलेगा पाँच ग्राम। यहाँ पर देखिए आपसे पूछा जा रहा था कि आठ रुपये में कितना सामान मिलेगा, तो आपको क्या करना है, पाँच में आठ से गुना कर देना है। यानी यहाँ पर लिखेंगे पाँच को और इसमें हम लोग आठ से गुना कर देंगे। आठ से गुना पाँच में करें यह हो जाएगा चालीस। यहाँ पर देखिए ग्राम लगा हुआ था तो इसमें हम लोग ग्राम को लगा देंगे। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि जो इस तरह का kilogram के प्रश्न होते हैं इसे हल कैसे किया जाता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा।